Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज हम एक स्टोरी की रीडिंग करेंगे। इसका टाइटल है the thief's story. Thief means चोर, स्टोरी मीन्स कहानी। देखिए, इसके ऊपर मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें कि आपने कंप्लेन किया था कमेंट्स में लिख के कि फॉन्ट ढंग से नज़र नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने आज प्रिंट आउट निकाला है और इस स्टोरी को हम पढ़ेंगे, एक एक वर्ड का मीनिंग आपको बताऊंगी, साथ में ग्रामर भी सीखेंगे। थीफ, एक चीज़ का स्पेलिंग लिखते टाइम ध्यान रखना है कि आई ई और ई आई, अब दोनों का साउंड होता है बड़ी ई, तो हम क्या सीक्वेंस में लिखें, इसमें हमको हमेशा कंफ्यूजन होता है। तो अगर आप ये वाला फॉर्मूला याद रखोगे कि जब भी सी आता है किसी भी वर्ड में, उसके बाद ई और आई आता है और बाकियों में आई ई आता है, तो ये वाला अगर रूल याद रखोगे तो स्पेलिंग मिस्टेक कम होगी। एक्सेप्शंस हैं बट जनरली स्पेलिंग में कम मिस्टेक होगी। जैसे रिसीव, डिसीव, तो क्या होगा, R E C E I V E, है ना, तो रिसीव। और thief T H I E F, ये वाला आप ध्यान रखोगे, सी के बाद ई आई आएगा और अदरवाइज अगर सी नहीं है तो आई ई लिखेंगे मेजॉरिटी ऑफ द केसेस में। This story is written by Ruskin Bond. ये वाली कहानी लिखी गई है, written third form of verb है, write wrote written, is written by Ruskin Bond. It is about a young 15 year old boy Hari Singh. तो ये वाली जो स्टोरी जो कि रस्किन बॉन्ड ने लिखी है, अब रस्किन बॉन्ड जो है ये एक राइटर हैं जो जनरली बच्चों के लिए कहानियां लिखते हैं और इनकी शॉर्ट स्टोरीज होती हैं, बहुत फेमस राइटर है। It is about a young 15 year old boy. तो ये 15 साल के बच्चे की कहानी है, बॉय की, लड़के की, हरी सिंह, हरी सिंह नाम के, who befriended people in order to rob them. Who जो कि हरी सिंह के लिए यूज किया गया है कि जो कि बिफ्रेंडेड, जो कि दोस्त बनाता था, पीपल लोगों को, पर्सन इसका सिंगुलर होता है और पीपल हो गया प्लूरल, लोगों को दोस्त बनाता था, in order to rob them, उनकी चोरी करने के लिए। तो इस पर्पस के लिए वो लोगों से दोस्ती करता था, तो उनको दोस्त बनाता था। एक बार फिर से पढ़ते हैं। This story written by Ruskin Bond is about a young 15 year old boy Hari Singh who befriended people in order to rob them. One day he met Anil during a wrestling match. Wrestling, यहाँ पे डब्लू साइलेंट है, तो रेसलिंग बोलेंगे। रेसलिंग मीन्स कुश्ती का मैच। एक दिन ही मेट, मीट का सेकेंड फॉर्म है मेट, मीट मिलना, मेट मिला। ही किसके लिए यूज्ड है? हरि सिंह के लिए, कि हरि सिंह अनिल से मिला एक कुश्ती के मैच के दौरान। ड्यूरिंग मीन्स दौरान। Anil was a 25 year old man who was leading his life casually. और अनिल जो था वो एक 25 ईयर ओल्ड मैन था, 25 साल का आदमी था। Who was, अनिल के लिए यूज किया गया है who was जो कि leading his life casually. Casually means लापरवाही के साथ, लीडिंग मीन्स बिता रहा था, जो कि लापरवाही के साथ अपनी जिंदगी को बिता रहा था। He was a struggling writer. अब ये अनिल के लिए बोला गया है, ये प्रोनाउन अनिल के लिए है कि he was a struggling writer. एक राइटर मीन्स वो लेखक था, और कैसा लेखक था? स्ट्रगलिंग, संघर्ष कर रहा था, अभी उसने अपने आप के लिए जगह नहीं बनाई है, अभी वो स्ट्रगल कर रहा है। राइटर यहाँ पे नाउन है, उसको डिस्क्राइब कर रहा है स्ट्रगलिंग, तो ये एडजेक्टिव है। वो एक संघर्षशील राइटर था अभी। Who would make small money with his writing prowess. Prowess, who would जो कि मेक स्मॉल मनी, छोटा मोटा पैसा बनाता था, विद his writing prowess. अब वो राइटर है तो अपने लिखने के कौशल के साथ, प्रोवेस मीन्स कौशल और ये नाउन है, अपने लिखने के कौशल के साथ वो कभी कभार छोटा मोटा मनी बना लेता था, लेकिन अभी वो स्ट्रगल कर रहा है, अभी उसने सफलता हासिल नहीं करी है। Hari flattered Anil by trying to befriend him. अब जो हरि है, हरि सिंह जो कि सिर्फ 15 साल का है, फ्लैटर्ड अनिल, उसने चापलूसी करी अनिल की। फ्लैटर का मतलब होता है चापलूसी करना, मक्खन लगाना, झूठी तारीफ करना। तो उसने चापलूसी करी अनिल की by trying to befriend him, उससे दोस्ती करते हुए या दोस्ती करने की कोशिश करते हुए, and asked him for some work, और फिर उसके लिए उसने कुछ काम के लिए पूछा कि मेरे लिए कोई काम है, तो इसलिए वो चापलूसी कर रहा था ताकि वो अनिल से कुछ काम मांग सके। और अनिल 25 साल का है तो हरि ने यही सोचा होगा कि हो सकता है ये मुझे कोई काम दे दे। Anil asked Hari if he could cook. तो अब अनिल ने पूछा, आस्क्ड पूछा हरि से, इफ कि वो, क्या वो कुक मीन्स खाना बना सकता है। To which the young boy replied affirmatively. To which मतलब जिसके लिए, द यंग बॉय उस यंग लड़के ने, हरि सिंह ने, रिप्लाइड उत्तर दिया, अफर्मेटिवली। अफर्मेटिवली मीन्स पॉजिटिव में जवाब दिया, हाँ में जवाब दिया। और ये रिप्लाई ये वर्ब है, ये एडवर्ब है। एडवर्ब की पहचान जनरली एल वाई से फिनिश होते हैं वाले वर्ड, तो वो एडवर्ब्स होते हैं। और अदरवाइज क्या होता है, जो एडवर्ब्स होते हैं वो वर्ब के बारे में, एडजेक्टिव के बारे में और खुद एडवर्ब्स के बारे में भी कुछ और जानकारी देते हैं, वो होते हैं हमारे adverbs. The young boy replied affirmatively. Hearing this, Anil took him to his room and promised to teach Hari how to read, write, add numbers and cook delicious meals. तो अनिल ये सुनकर, हियरिंग दिस, ये सुनकर अनिल जो है ले गया। टेक का सेकंड फॉर्म है टुक, टेक ले जाना, टुक ले गया अनिल को, अनिल ले गया हरि सिंह को। हिम यहाँ पे हरि सिंह के लिए है, टू हिज रूम अपने रूम में, कमरे में, एंड प्रॉमिस्ड उसने वादा किया, टू टीच हरि कि वो हरि को सिखाएगा पढ़ना, लिखना, नंबर्स को ऐड करना, जोड़ना, घटाना, मैथ्स भी सिखाएगा, एंड कुक डिलीशियस मील्स और उसको खाना बनाना भी सिखाएगा। डिलीशियस मतलब स्वादिष्ट खाना बनाना ये भी सिखाएगा। Sometimes Anil would give a rupee to Hari as a tip for his efforts. Sometimes कभी कभी Anil would give a rupee कुछ पैसे दिया करता था हरि को एज अ टिप मतलब कुछ जेब खर्च के लिए, फॉर हिज एफर्ट्स उसके प्रयासों के लिए, क्योंकि वो रेगुलरली उसको वेतन या इनकम तो नहीं दे रहा है, उसकी पे तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि खुद ही अनिल जो है वो भी स्ट्रगल कर रहा है, लेकिन कभी-कभी वो उसको टिप दिया करता था उसके प्रयासों के लिए। तो जरूर हरि सिंह कुछ अच्छा काम ही कर रहा होगा अनिल के लिए कि वो उसको कभी-कभी टिप देता था। One fine day Anil received a bundle of notes for his published articles. एक दिन अनिल रिसीव्ड, अनिल को मिला या मिले, अ बंडल ऑफ नोट्स, एक गट्ठी पैसों की, फॉर हिज पब्लिश्ड आर्टिकल्स। अब उसके जो कुछ आर्टिकल्स पब्लिश्ड मीन्स छापे गए, कहीं भी छापे जा सकते हैं, पब्लिशिंग कंपनी ने उसके आर्टिकल्स कुछ छापे। तो यहाँ पे देखिए आर्टिकल्स तो नाउन है, नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है एडजेक्टिव। नाउन को जो वर्ड्स डिस्क्राइब करते हैं उसको हम बोलते हैं एडजेक्टिव्स। तो यहाँ पे पब्लिश्ड जो है छापे गए एडजेक्टिव है। तो एक दिन अनिल को रुपयों की गट्ठी मिली क्योंकि उसके कुछ आर्टिकल्स छापे गए थे। He kept the money under his mattress. He Anil के लिए यूज्ड है कि उसने केप्ट रखे, कीप का सेकेंड फॉर्म है, मनी वो पैसे, अंडर नीचे, मैट्रेस मीन्स गद्दे, मतलब उसने अपने कमरे में गद्दे के नीचे वो पैसे रख दिए। And Hari happen to notice this, और हरी जो है हैपन टू, इस फ्रेज का मतलब होता है कि बाय चांस, मतलब जानबूझ के वो ये नहीं देख रहा था कि कौन क्या कर रहा है या अनिल क्या कर रहा है, उसकी हरकतों पर नजर नहीं रखता था। जस्ट हैपन टू नोटिस, बस उसके नोटिस में बाय चांस ये आया कि जो अनिल है अपने गद्दे के नीचे कुछ रख रहा है, पैसे रख रहा है।
ड्यूरिंग मिडनाइट, आधी रात के दौरान, when Anil was fast asleep, जब अनिल फास्ट मतलब गहरी नींद में सोया हुआ था, अस्लीप सोया हुआ था, हरी स्टेल्दिली, इसको पढ़ेंगे स्टेल्दिली, चुपके से, दबे पांव, स्टील से लिया गया है ये, स्टील जैसे चुराना, चुपके चुपके, चोरी छिपे जैसे चुराते हैं पैसे, यहाँ पे स्टेल्दिली है कि चुपके से दबे पांव वो गया। स्लिप्ड हिज हैंड, उसने अपना हाथ, अ, मैट्रेस के नीचे डाला, and stole the money. Stole means चुराया, स्टील चुराना, स्टोल चुराया, उसने चुराया मनी जो पैसे, केप्ट, अगेन कीप का सेकंड फॉर्म है केप्ट, जो रखे गए थे अंडर द मैट्रेस, मैट्रेस के या गद्दे के नीचे जो पैसे रखे गए थे, उसने अपना हाथ उसके नीचे डाला और पैसे चुरा लिए। He immediately left for the railway station. अब आधी रात का समय है, अब जब उसने पैसे चुरा लिए, he immediately left for, left for मतलब के लिए रवाना हुआ रेलवे स्टेशन, वो रेलवे स्टेशन के लिए इमीडिएटली जल्दी ही रवाना हो गया, to board a train, train पर चढ़ने के लिए, टू लखनऊ, लखनऊ जाने के लिए, ट्रेन पर चढ़ने के लिए वो वहाँ से घर से भाग गया और रवाना हो गया रेलवे स्टेशन की तरफ। Unfortunately he missed the train. Unfortunately means दुर्भाग्यवश या दुर्भाग्य से, ये भी एडवर्ब है। ही मिस्ड द ट्रेन, उसने ट्रेन मिस कर दी। And wandered, wandered across the streets, और जब एक बार ट्रेन मिस हो गई तो वॉन्डर्ड मीन्स बिना किसी एम के इधर उधर भटकना, इधर उधर घूमना। अब जब ट्रेन ही मिस हो गई, उसका कोई काम तो है नहीं आधी रात को वहाँ पे, तो क्या कर रहा है वो, वॉन्डर, इधर उधर घूम रहा है, स्ट्रीट्स गलियों में, अक्रॉस मतलब गलियों में यहाँ वहाँ वो घूमने लग गया। As it was pouring heavily, pouring मतलब जब बहुत तेज बारिश होती है तो ये वर्ड यूज किया जाता है पोरिंग। अब एज क्योंकि तेज बारिश हो रही थी, इट वॉज पोरिंग हेविली, बारिश बहुत तेज हो रही थी, ही गॉट ड्रेंच्ड कंप्लीटली, ड्रेंच्ड मतलब पूरी तरीके से भीग जाना सिर से पांव तक, तो वो गेट का सेकेंड फॉर्म हो गया गॉट, तो वो बुरी तरीके से सर से पांव तक भीग गया क्योंकि बहुत तेज बारिश हो रही थी। Soon Hari began to feel agitated, agitated इसको हम ज करके पढ़ेंगे, agitated and was regretful for stealing money from an honest man like Anil. तो बिगिन का सेकेंड फॉर्म हो गया began. Soon Hari began to feel agitated, अब जल्दी ही हरी को चिड़चिड़ाहट महसूस होने लगी, एजिटेटेड चिड़चिड़ाहट महसूस होने लगी, एंड वॉज रिग्रेटफुल, रिग्रेटफुल मतलब पछतावा भी महसूस होने लगा, रिग्रेटफुल पछतावा, रिग्रेट पछताना और रिग्रेटफुल उसको पछतावा महसूस होने लगा। For stealing money from an honest man, चुराने के लिए पैसे एक ईमानदार आदमी से, ऑनेस्ट ईमानदार, तो ऑनेस्ट मैन ईमानदार आदमी से, लाइक अनिल, अनिल के जैसे, who treated him so well, जिसने कि हरि सिंह के साथ इतना अच्छा व्यवहार किया था, इतने अच्छी तरीके से पेश आया था, उसको घर में रहने की जगह दी थी, खाना दिया था और इसके अलावा लिखना पढ़ना भी सिखाया था। अब उसको क्या हो रहा है, पछतावा हो रहा है और चिड़चिड़ाहट भी हो रही है। He felt guilty for cheating Anil who taught him how to read and write his name and add numbers. Guilty का मतलब होता है दोषी महसूस करना, उसको गिल्ट हो रहा है। He felt guilty, felt feel का सेकेंड फॉर्म है, उसको महसूस हुआ गिल्टी, वो दोषी महसूस कर रहा था अपने आप को, वो अपने आप को एक दोषी की तरह महसूस कर रहा था। फॉर चीटिंग अनिल, अनिल को धोखा देने के लिए। हु टॉट हिम, जिसने कि उसको सिखाया था, टीच का सेकेंड फॉर्म है टॉट, जिसने सिखाया था उसको किस तरह पढ़ते हैं लिखते हैं, नेम अपना नाम कैसे लिखते हैं, ऐड नंबर्स और ऐड कैसे करते हैं, जोड़ते कैसे हैं नंबर्स को। Suddenly Hari Singh had a change of heart. Suddenly अचानक, Hari Singh had a change of heart हुआ हरि सिंह का बदलाव, मतलब उसके दिल में एक बदलाव महसूस किया उसने। And he decided to return to Anil, और उसने फैसला किया, ही डिसाइडेड फैसला किया, टू रिटर्न वापस जाने का, टू अनिल, अनिल के पास। Although the notes had become soggy, soggy, soggy का मतलब होता है जैसे गीले होने की वजह से वो मुलायम हो गए थे। ऑल्दो हालांकि जो नोट्स थे, पैसे थे जिसको लेके वो भाग गया था, हैड बिकम वो बन गए थे सॉगी, गीले मुलायम, ड्यू टू रेन बारिश की वजह से। हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट की पहचान है ये कि नोट बन गए थे सॉगी बारिश की वजह से, तो पास्ट परफेक्ट में हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। He kept the money in the same spot from where he retrieved it. He kept, Hari Singh ने, कीप का सेकेंड फॉर्म हो गया केप्ट, रखे वो पैसे इन द सेम स्पॉट, बिल्कुल उसी जगह पर, फ्रॉम वेयर जहां से कि उसने वो पैसे उठाए थे। रिट्रीव मतलब, रिट्रीव का मतलब है जहां से उसने उठाए थे, तो वहां उसने वापस रख दिए। The following day, following means अगले, अगले दिन, आने वाले दिन, when he woke up, Hari Singh जब उठा, वेक का सेकेंड फॉर्म है वोक, वेक उठना, वोक उठा, जब वो उठा। He found Anil was normal as usual. He found उसने देखा, अनिल वाज नॉर्मल, तो अनिल, अनिल तो बिल्कुल पहले की तरह ही बिहेवियर कर रहा था, एज यूजुअल मीन्स हमेशा की तरह, तो नॉर्मल लग रहा था उसको, कुछ भी ऐसा नहीं महसूस हुआ कि कहीं मेरी चोरी पकड़ी तो नहीं गई। The young man offered Hari fifty rupees. Young man, यहाँ पे अनिल की बात हो रही है कि अनिल ने पेशकश की या दिया हरि सिंह को फिफ्टी रुपीज, पचास रुपए दिए, एंड सेड और कहा that he had rightfully earned it, कि उसको हरि सिंह ने इन पैसों को पूरे हक के साथ कमाया है। ठीक है, अर्न तो यहाँ पे हो गया वर्ब, और वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है कि किस तरीके से कमाए थे, राइटफुली, पूरे हक के साथ, ये एडवर्ब है। तो क्या किया उसने, अनिल ने वो पचास रुपए हरि सिंह को दे दिए और ऐसे कहा कि ये ले लो क्योंकि तुमने इसको पूरे हक के साथ कमाया है। यहाँ पे भी हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है और साथ में ये एडवर्ब भी है। Anil further said that he would pay Hari regularly. Further मतलब आगे अनिल ने ये भी कहा दैट ही वुड पे मतलब पे किया करेगा, उसको अब वेतन दिया करेगा हरि को रेगुलरली, नियमित रूप से। रेगुलरली यहाँ पे एडवर्ब है कि वो पे किया करेगा रेगुलरली, नियमित रूप से। हाउएवर, हालांकि, when Hari touched the money he realised that the money was still damp. तो हालांकि व्हेन हरि, जब हरि ने टच किया, छुआ उस पचास रुपए के नोट को जो कि उसको अनिल दे रहा है, ही रियलाइज्ड, उसको एहसास हुआ या उसने जाना कि जो मनी था, वो पैसा जो था, वो स्टिल डैम्प, वो तो अभी भी सिला हुआ था, मतलब सीलन आई हुई थी उसमें, गीला था वो हल्का सा। Hari understood that Anil was aware of his misdeed. अब हरि को समझ में आ गया, अंडरस्टैंड का सेकेंड फॉर्म है अंडरस्टूड, समझ गया वो, दैट अनिल वाज अवेयर कि अनिल जानता था हिज मिसडीड, उसके इस बुरी हरकत के बारे में। डीड जो है काम, और मिस इसमें क्या लग गया यहाँ पे प्रीफिक्स, उसकी वजह से मीनिंग इसका ऑपोजिट हो गया, काम जो कि बुरा था, बुरे काम का उसको पता था, अंदाजा था, द प्रीवियस नाइट जो कि उसने पिछली रात को किया था। प्रीवियस पिछला और नाइट है तो रात, पिछली रात। But the young man still did not treat him with disgust. लेकिन यंग मैन किसके लिए यूज किया गया, अनिल के लिए। फिर भी उसने, स्टिल फिर भी, डिड नॉट ट्रीट हिम उसके साथ बर्ताव नहीं किया, विद डिस्गस्ट। डिस्गस्ट मीन्स घृणा या नफरत के साथ। फिर भी अनिल ने हरि सिंह के साथ घृणा भरा या नफरत भरा बर्ताव नहीं किया, और hand him over to the police, या तो उसको पुलिस के हवाले भी नहीं किया। तो ना तो उसने नफरत दिखाई, ना उसने हरि सिंह को पुलिस के हवाले किया। ऑन द कॉन्ट्ररी, कॉन्ट्ररी का मतलब है इसके ऑपोजिट, इसके विपरीत। इसके विपरीत Anil promise to teach Hari how to write full sentences. Anil ने वादा किया कि वो हरि को सिखाएगा how to write full sentences. तो अभी तक तो उसने नाम लिखना सिखाया था और बेसिक चीजें सिखाई थी, अब वो उसको सिखाएगा किस तरीके से पूरे पूरे सेंटेंसेस, वाक्य लिखते हैं। आफ्टर दिस इंसिडेंट, इस वाक्य के बाद, इस हादसे के बाद, Hari Singh was filled with gratitude. तो हरि सिंह वॉज फिल्ड मतलब भर गया, विद ग्रेटिट्यूड। ग्रेटिट्यूड मीन्स कृतज्ञता, थैंकफुलनेस, किसी चीज का, किसी का आभार प्रकट करना। तो वो जब इस इंसिडेंट के बाद वो कृतज्ञता के साथ भर गया, एंड रिस्पेक्ट और सम्मान के साथ, फॉर अनिल, अनिल के लिए कृतज्ञता और सम्मान।
महसूस कर रहा था वो अनिल के लिए। And he decided to mend his ways. Decided फैसला किया, मेंड हिज वेज। तो ये जो है एक फ्रेज है मेंड वंस वेज, मतलब कि अपने बिहेवियर में सुधार लाना, उसको बोलते हैं मेंड। तो मेंड तो वैसे भी होता है रिपेयर करना, इसका मीनिंग क्या होता है? रिपेयर। यहाँ पे लेकिन क्या है, मेंड हिज वेज की मतलब अपनी हरकतों में वो सुधार लाएगा। और तब क्या हुआ, हरि सिंह ने ही खुद फैसला किया कि वो अपनी हरकतों में सुधार लाएगा and become a noble human being like Anil, और वो बनेगा नोबल ह्यूमन बीइंग, एक नेक इंसान, लाइक अनिल, अनिल के ही जैसे। तो अब इस इंसिडेंट के बाद जब वो वापस घर आया, उसके बावजूद भी अनिल ने उसके ऊपर पूरा भरोसा किया और कुछ अच्छी चीज़ें भी बताई कि मैं तुमको लिखना पढ़ना पूरे अच्छे तरीके से सिखाऊंगा, साथ ही मैं वेतन भी रेगुलरली दूंगा। तो इसके बाद क्या हुआ, हरि सिंह जो कि हमेशा चोरी से ही अपना पैसा कमाता था, उसके दिल में भी बदलाव हुआ और उसने अपने बिहेवियर में सुधार लाने का पक्का इरादा कर दिया। लोग अपने अच्छे बिहेवियर के साथ भी दूसरों में बदलाव ला सकते हैं बिना कुछ कहे। जिस तरीके से अनिल ने हरि सिंह के बिहेवियर में बदलाव लाया, पूरा कैरेक्टर उसका चेंज कर दिया। आई होप फ्रेंड्स आपको आज की स्टोरी पसंद आई होगी और आपने ज़रूर कुछ नया इससे सीखा होगा। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। कमेंट्स में भी लिख के ज़रूर बताइएगा किस तरीके के वीडियोस आपको फ्यूचर में चाहिए। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।